वेल्कम बैक टू मैं चैनल सो आज मैं लिख्या आई हूँ आल टाइप हैर कट वीडियो सो आप देख सकते हैं इन में से आपको कौन सा हैर कट पसेना है प्लीज कमेंन सेक्षन में जरूर बताएगा और मेरे वीडियो में आप नए देख रहे है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर किजिएगा ताकि आने वला वीडियो कमें आपको पहले मिल जाये आपका हैर लॉंग है और आपको सेम लेंध में हैर कट चाहिए तो आप लॉंग लेयर हैर कट कर सकते हैं तो आपको कौन सा हैर कट करना है आपका हैर का क्वालिटी के उपर डिपेंड करता है तो आपका हैर स्ट्रेट है करली है वेवी है थोड़ सा मतलब एक मेगी टाइप का करली रहता है इसमें आप मेगी की टाइप का करली में आप लe लेयर्स पहुत ही सुन्दर लगता है आपका हैर नॉर्मगी करली हे तो आप स्टेप कर लिजिये ओर एक में इंपर्टन बात करने वाले हूं आपको length मतलब short नहीं करना है आपको थोड़ सा grow करना है hair को तो आप step layers कुछ भी मत किजिएगा आप only light you कर लिजिए और three month में एक बार haircut जरूर किजिएगा क्यूंकि आपका split ends आने के बज़े से hair growth फास्ट नहीं होता है इसलिए आप three month में एक बार haircut कर लिजिए आधरीज two month में भी आप एक बार कर सकते हैं only for trim तो आपका hair growth बहुत fast हो जाएगा और आप only light you भी haircut कर लिजिए आपको length चाहिए तो आप देख सकते हैं यह stay with you आपको तरह से stylish look चाहिए bouncy look चाहिए तो आप कोई भी hairstyle कर सकते हैं according to the length or according to the hair so आप देख सकते हैं यह है only layers so layers में भी बहुत ही अच्छा लगता है प्याराचा लगता है और यह है color plus hairstyle so आप देख सकते हैं उनका color भी बहुत प्यार आया था और उनको haircut भी बहुत पसंद आया था और आप देख सकते हैं बहुत अच्छा bouncy look आया है इस type का hair में आप high ponytail भी कर सकते हैं बहुत ही सुन्दर रगता है और यह है long strap cut so आपको थासा length ही चाहिए आपको bouncy look चाहिए तो और stylish look भी चाहिए तो आप यह type में haircut कर सकते हैं आपका length भी कुछ भी cut नहीं होगा same length में आएगा और यह है medium layer so आप देख सकते हैं यह भी बहुत अच्छा आया है और यह है short layers so यह है medium layers आप देख सकते हैं यह भी बहुत अच्छा आया था और आपको कैसे लगा प्लीज बताइएगा और यह है graduate bob so आप देख सकते हैं graduate bob आपका hair straight होना बहुत जरूरी है आपका hair curly है तो उतना खास नहीं लगता है क्योंकि bob hair में आपका straight नहीं तो यह होना बहुत जरूरी है आपका curly hair में आपका hair और उपर चल जाएगा और उतना अच्छा नहीं दिखता है bob cut so आप देख सकते हैं यह है step cut मतलब down में step चाहिए तो आप ऐसे type में भी कर सकते हैं यह भी बहुत अच्छा लगता है और यह curly hair cut not hair cut this one only curly tongue से क्या है और यह है color भी लगा है red maroon color का color लगा है आप देख सकते हैं कितना प्याला लग रहा ही color भी और यह step with layers है यह भी बहुत अच्छा आया था और यह smoothing so आप देख सकते हैं यह permanent smoothing है बहुत अच्छा शाइनिंग कर रहा है आप देख सकते हैं यह straightening so straightening आप देख सकते हैं thank you so much for watching my video so bye bye take care